kangana ranaut ऐसी बॉलीवुड एक्ट्रेस है जिनकी पहचान उनकी एक्टिंग से तो है ही, साथ ही बॉलीवुड माफियाओं को एक्सपोज करके सामने लाने वाली एक ब्रेव एक्ट्रेस भी बोली जाती है। Kangana वह एक्ट्रेस है जिसने सुशांत सिंह राजपूत केस में सी बी आई जांच की सबसे पहले मांग की थी। Kangana अपनी मूवी को अपने दम पर हिट कराने के लिए भी जानी जाती है। आज Kangana लाखों के दिलों पर राज करती है। Kangana बोलती है कि मैंने इस इंडस्ट्री को जितना सहा है, अगर मेरी जगह कोई और होता तो वह शायद आत्महत्या कर लेता। आज के इस स्टोरी वीडियो के द्वारा हम आपको Kangana के संघर्ष से सफलता तक के पूरी कहानी सुनाएंगे और बताएंगे कि कैसे महज सोलह साल की उम्र में घर छोड़कर मुंबई पहुंची। मुंबई में शुरुआत में कैसे आदित्य पंचोली ने उनको कैद करके रखा और वहां से कैसे छुटी। इसके अलावा उनकी ऋतिक रोशन के साथ प्यार से नफरत होने तक की पूरी कहानी सुनाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। kangana ranaut का जन्म तेईस मार्च उन्नीस सौ सतासी को हिमाचल प्रदेश में हुआ था। Kangana एक अच्छे फैमिली बैकग्राउंड से बिलोंग करती है। Kangana के दादाजी एक आई ए एस अधिकारी थे। Kangana के पिता के खुद के बिजनेस है और उनकी मां एक गवर्नमेंट टीचर है। इन सब के अलावा Kangana की एक बड़ी बहन है जिसका नाम रंगोली है और एक छोटा भाई जिसका नाम अक्षत है। Kangana बचपन से ही काफी जिद्दी स्वभाव की लड़की रही है। Kangana बताती है कि बचपन में मेरे पापा भाई के खेलने के लिए गन और मेरे लिए डॉल लाया करते थे। Kangana डॉल से नहीं खेलती थी और अपने पिताजी से पूछती थी कि मेरे साथ ऐसा भेदभाव क्यों हो रहा है। Kangana के घर में भी लड़कियों को एक आम भारतीय लड़कियों की तरह रखा जाता था, मतलब उनका पढ़ना लिखना और लड़की होने की याद दिलाना, जिससे कि वह शादी करने के बाद अपने पति के साथ अच्छे से रह सके। Kangana को यह बर्ताव देखकर बहुत गुस्सा आता था और वह बोलती थी कि घर पर सबको कमरे मिले हुए थे। जब मैंने पूछा कि मुझे कमरा क्यों नहीं दिया गया तो घर पर बोलते थे कि तुम कमरा क्या करोगी, तुम्हें पराये घर जाना है। Kangana बचपन से ही पढ़ाई में बहुत अच्छी थी। वे एक डॉक्टर बनना चाहती थी। स्कूलिंग के दौरान जब वह सोलह साल की थी तब उसके स्कूल में एक इवेंट ऑर्गेनाइज हुआ। इवेंट में Kangana को फेस ऑफ फियर का प्राइज मिला। उन्होंने Kangana से बोला कि टीवी के साथ शूट करना है। Kangana को शूट करने के लिए मुंबई जाना था। Kangana ने ये बात घर पर बोली तो सबने मना कर दिया। Kangana को हर हाल में मुंबई जाना था। Kangana के इस जिद पर भी कोई घर वाले राजी नहीं हुआ, इसीलिए Kangana ने सोलह साल की उम्र में ही अपना घर छोड़ने का फैसला लिया, क्योंकि उनको अपने दम पर कुछ हासिल करना था, लेकिन घर वाले नहीं मान रहे थे। Kangana टीवी शूट करने के लिए मुंबई आई। Kangana बताती है कि मैं मुंबई अपने दम पर आई हूँ। टीवी के साथ शूट करने के बाद Kangana अपने घर नहीं जा सकती थी तो वह दिल्ली में एक फ्रेंड के यहाँ चली गई। दिल्ली में उन्होंने मॉडलिंग के ओर से ऑडिशन दिए। यहाँ उन्हें एक इंटरनेशनल एजेंसी ने हायर कर लिया, पर वहाँ रैप पर उन्हें सुझाव दिया गया कि तुम बहुत खूबसूरत हो और परफेक्ट भी, तुम्हें फिल्मों में ट्राई करना चाहिए। Kangana की भी कहीं न कहीं यही इरादा था। कुछ दिनों बाद Kangana दिल्ली से मुंबई आ गई। मुंबई में Kangana एक गर्ल्स हॉस्टल में रहने लगी।
और अपना खर्चा और एक्टिंग क्लास के फीस के लिए कुछ काम भी करने लगी। गर्ल्स हॉस्टल में एक लड़की थी डोली खान, जो बॉलीवुड के लोगों को जानती थी। उस लड़की ने Kangana को आदित्य पंचोली से मिलने को कहा। Kangana की उम्र कम थी तो उन्हें हर चीज की समझ नहीं थी। डोली खान की बात मानकर Kangana ने आदित्य पंचोली से मिली और खुद को इंट्रोड्यूस करवाया। आदित्य पंचोली ने Kangana से बोला, अपना नंबर दे दो, तो Kangana ने उसको अपना नंबर दे दिया। Kangana बताती है कि वह दिन मेरे लिए सबसे मनहूस दिन था। आदित्य पंचोली फिल्मों में ज्यादा हिट नहीं थे, लेकिन उनकी जान पहचान फिल्म इंडस्ट्री में काफी मजबूत थी। Kangana जिस हॉस्टल में रहा करती थी वहां उनकी दोस्ती एक आंटी से भी हो गई थी। वह आंटी भी फिल्मों में काम करना चाहती थी। आदित्य पंचोली Kangana के साथ साथ उस आंटी से भी बात करने लगे। आंटी आदित्य पंचोली से बात करके काफी खुश थी। उसको लगता था कि आदित्य पंचोली उसको फिल्मों में काम दिलाएंगे। आंटी ने Kangana से बोली कि हम दोनों एक अलग फ्लैट ले लेते हैं जिसका रेंट हम शेयर कर लेंगे। अपने अलग फ्लैट लेने की बात आंटी ने आदित्य पंचोली से बोल दी। आदित्य पंचोली ने बोला, मेरा एक फ्लैट खाली पड़ा है, तुम लोग उसमें शिफ्ट हो जाओ। Kangana ने आंटी के साथ उस फ्लैट में शिफ्ट होने लगी, लेकिन जैसे ही Kangana का सामान फ्लैट पर पहुंचा वैसे ही आदित्य पंचोली ने आंटी से लड़ाई कर ली और उनको भगा दिया। Kangana भी आंटी के साथ जाना चाहती थी, लेकिन Kangana को उस फ्लैट में लॉक कर दिया गया। वहां Kangana को गाड़ी ड्राइवर और स्टाफ भी दिए गए, लेकिन Kangana वहां अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं कर सकती थी। Kangana के हर कदम की खबर आदित्य पंचोली को दी जाती थी। Kangana को उस फ्लैट में अरेस्ट कर लिया गया था। वह बाहर ऑडिशन देने जा सकती थी, पर आदित्य पंचोली के परमिशन लेकर। अगर वो ना बोल देता तो वह नहीं जा सकती। वह Kangana से बोलता था कि तुम्हें मेरी बहुत जरूरत है, मेरे बिना यहाँ लोग तुम्हारा फायदा उठाएंगे और तुम्हें बर्बाद कर देंगे। इसके बाद वह Kangana को जबरदस्ती पार्टी में ले जाने लगा और वहाँ धोखे से ड्रग्स भी देने लगा। अगर Kangana उनसे बोलती थी कि आप मेरे साथ ऐसा बिहेव क्यों कर रहे हैं, तो वह Kangana को मारने के लिए भी तैयार हो जाता। Kangana वहाँ बहुत बुरी तरह से फंस गई थी, क्योंकि अगर वह अपने घर वाले को बताती तो वह हिमाचल से Kangana के हेल्प करने के लिए आते, पर मुंबई में उनके जान को खतरा होता। आदित्य पंचोली Kangana को ऐसे ही पार्टियों में लेकर जाता रहा। वहाँ दुबई से और बड़े बड़े शहर से लोग आते। वहाँ Kangana को उन सब के बीच बैठाकर बाहर चला जाता। वहाँ पार्टी में वो लोग Kangana से काफी एज में बड़े थे, लेकिन सभी ऐसे दिखते थे जैसे कि भूखे के सामने भोजन रखा हो। Kangana को यह डर लगने लगा कि कहीं ये लोग मुझे दुबई वगैरह में बेच न दें। ऐसा ही चलते चलते तीन चार महीने बीत गए। तीन चार महीने बाद Kangana को एक मूवी में ब्रेक मिल गया। यह मूवी थी अनुराग बसु की गैंगस्टर। Kangana की पहली मूवी दो हज़ार छह में आई थी।
गैंगस्टर मूवी के डायरेक्टर अनुराग बासु को Kangana ने पूरी बात बता दी। इसके बाद अनुराग बासु ने Kangana की काफी मदद की। अनुराग बासु और उनकी वाइफ Kangana को कई कई दिनों तक अपने ऑफिस में छुपा कर रखते थे। यह मूवी करने के बाद Kangana उस फ्लैट को छोड़कर एक अलग रेंट पर घर ले लिया। अलग घर लेने के बाद भी Kangana का पीछा आदित्य पंचोली से नहीं छूटा। उसने Kangana के घर का एक डुप्लीकेट चाबी बनाई हुई थी। वह जब मर्जी होता तब Kangana के घर तथा उनको पार्टियों में ले जाता, अजीबो अजीब तरह के नशे कराता। आदित्य Kangana को ऐसे भी इंजेक्शन देते जिससे कि वह मानसिक रूप से बीमार हो जाए। Kangana बताती है कि मैं मानसिक रूप से बीमार हो जाती थी, लेकिन फिर अपने आप ठीक हो जाती थी। एक दिन Kangana आदित्य पंचोली के घर उसकी वाइफ के पास पहुंची और उन्होंने आदित्य पंचोली द्वारा किया गया सारा टॉर्चर उनकी बीवी को बोली, लेकिन उनकी बीवी ने बोली हम आपकी कोई मदद नहीं कर सकते, हम लोग खुद उस इंसान से बहुत डरते हैं। Kangana बोली मैं पुलिस में जाऊंगी। तो आदित्य पंचोली की वाइफ ने बोली आपको जो अच्छा लगे वो करो। फिर एक दिन Kangana रात को नशे के हालात में घर की खिड़की से कूदकर भागकर पुलिस स्टेशन पहुंची। उन्होंने पुलिस को सारी बात बता दी। पुलिस ने आदित्य पंचोली को बुलाकर बोला तुम इस लड़की से दूर रहो, अगर इस लड़की को कुछ हुआ तो इसके जिम्मेदार तुम होंगे। पुलिस के धमकियों के बाद आदित्य पंचोली ने Kangana से दूरी बना ली। अगर Kangana की फिल्मी करियर के बारे में बात की जाए तो मुंबई आने से पहले Kangana ने दिल्ली में कुछ थिएटरों के नाटक में भी काम किया था। मुंबई आकर Kangana ने आशा चंद्रा ड्रामा स्कूल में एक्टिंग की कोर्स की। गैंगस्टर मूवी के लिए जब Kangana ऑडिशन देने गई तो वह ऑडिशन काफी अच्छा रहा, पर जो मूवी में रोल था वह एक बच्चे की मां का था। मूवी के प्रोड्यूसर महेश भट्ट ने Kangana से बोला कि तुम अभी इस रोल के लिए छोटी हो। फिर उस रोल के लिए एक्ट्रेस चित्रांगना को साइन किया, पर कुछ पर्सनल कारणों की वजह से एक्ट्रेस मूवी नहीं कर पाई, जिसके वजह से Kangana को उस रोल को प्ले करने के लिए बुला ले गया। अगर आपने गैंगस्टर मूवी देखी है तो आपने देखा होगा कि उनका रोल काफी मुश्किल था और सत्रह अठारह साल के एक्ट्रेस के लिए यह रोल काफी चुनौतियों से भरा भी था। लेकिन Kangana ने इस रोल को ऐसा निभाया कि जैसे सच में उन्नीस साल की नहीं अट्ठाईस तीस साल की औरत है। इस रोल से इस रोल से Kangana को काफी तारीफ मिली और मूवी बॉक्स ऑफिस पर सुपर हिट हुई। इस रोल के लिए Kangana को बेस्ट फीमेल डेब्यू का अवार्ड भी मिला। इसके बाद Kangana ने अनुराग बासु के फिल्म वो लम्हे में भी काम किया। कहा जाता है कि यह फिल्म एक्ट्रेस परवीन बाबी के जीवन पर आधारित है। इस फिल्म में काम करते हुए Kangana कैरेक्टर में इतना घुस गई थी कि उन्हें भी परवीन बाबी के तरह खालीपन महसूस होने लगा। यह मूवी जिसने भी देखी अच्छी बताई, पर यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप हुई। इसके बाद Kangana को राज the mystery confusion में काम मिला। वो जब यह फिल्में कर रही थी तब the Indian express में एक आर्टिकल छपा जिसमें यह बताया गया कि Kangana उसी तरह की फिल्में कर रही है जिसमें कैरेक्टर को दिमागी संबंधित बीमारी हो। अपनी करियर को स्टेबल रखने के लिए Kangana को अपनी पब्लिक इमेज बदलना जरूरी था। दो हज़ार ग्यारह में आई film Manu weds Tanu superhit साबित हुई। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर सत्रह करोड़ का बिजनेस किया। इस फिल्म के बाद Kangana को सुपरस्टार बोले जाने लगा। इस फिल्म के बाद उनकी कुछ फिल्में फ्लॉप रही, लेकिन रिटर्न्स और क्रिस थ्री सुपरहिट रही। लेकिन सक्सेस की बुलंदियों पर Kangana तब पहुंची जब उन्होंने अपने जीवन की सबसे बेहतरीन फिल्म क्वीन की क्वीन मूवी जिसने भी देखी वह Kangana के एक्टिंग का दीवाना हो गया और यहीं से Kangana बॉलीवुड के क्वीन कहे जाने लगी। कहा जाता है कि Kangana ने राकेश रोशन के फिल्म क्रिस थ्री में काम करने से मना कर दिया था क्योंकि फिल्म काइट में उनको काफी छोटा रोल दिया गया था। Kangana ने मूवी करने से मना कर दिया, लेकिन ऋतिक रोशन के काफी रिक्वेस्ट के बाद उन्होंने फिल्म करने के लिए मान गई। फिल्म सुपरहिट साबित हुई। Kangana की क्वीन मूवी उन्होंने अपने दम पर सुपरहिट करवाई। इसके लिए Kangana को बेस्ट एक्ट्रेस नेशनल अवार्ड और फिल्म फेयर अवार्ड भी मिला। फिल्म तनु वेड्स मनु में Kangana का सेकेंड रोल काफी चैलेंजिंग था क्योंकि सेकेंड रोल में उन्हें हरियाणा का एक एथलीट बनना था। इस रोल के लिए Kangana ने हरियाणवी सीखी और प्रॉपर ट्रेनिंग भी ली। इस फिल्म का रिव्यू काफी शानदार आए। इस फिल्म के लिए Kangana को बेस्ट एक्ट्रेस के लिए नेशनल फिल्म अवार्ड्स भी मिला। Kangana के film Manikarnika the queen of Jhansi के लिए भी उन्हें शुरुआत में काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। इस फिल्म के डायरेक्टर ने फिल्म को बीच में ही फिल्म का डायरेक्शन छोड़कर चला गया। Kangana ने इस फिल्म में डायरेक्टर का भी काम किया। Kangana को उनके कमजोर इंग्लिश के लिए काफी मजाक का सामना करना पड़ा। चलिए अब जानते हैं ऋतिक रोशन और Kangana के लव अफेयर से लड़ाई होने तक की पूरी कहानी। ऋतिक रोशन और Kangana की पहली मुलाकात काइट मूवी के दौरान हुई थी, लेकिन क्रिस थ्री मूवी के दौरान उनकी लव स्टोरी शुरू हो गई। Kangana के मुताबिक वह ऋतिक से बहुत प्यार करने लगी थी। जब Kangana ने ऋतिक से इस रिश्ते के फ्यूचर के बारे में पूछा तो ऋतिक ने बोला कि हम लोग कैसे शादी कर सकते हैं, तुम्हें पता है कि मैं पहले से शादीशुदा हूँ। कुछ दिन बाद ऋतिक की वाइफ ऋतिक को डिवोर्स देने लगी। ऋतिक ने Kangana से बोला कि अब सब क्लियर है, हम लोग शादी कर लेंगे। Kangana बोली ठीक है, जैसे ही तुम्हारा डिवोर्स हो जाए फिर हम शादी कर लेंगे। दोनों शादी के लिए तैयार थे, लेकिन उन्हीं दिन ऋतिक के मूवी बैक बैक की शूटिंग हो रही थी। बताया जाता है कि इस मूवी के शूटिंग के दौरान ऋतिक और कटरीना एक दूसरे के काफी करीब आ गए थे और यहीं से kangana ranaut और ऋतिक रोशन के रिश्ते में दरार आ गई।